अजय बाड़े स्टॉड़ेंट्स चेक्ट नमरेपोर्ड सेल्स एंटेशूट्स जैसे की प्रीवीज लेक्चर के नंदर हमने बार मायट्रोगांड्रिक के बारे में अच्कित्य में हम एक और के पड़नेगे जा रह Ryuह के लुए जोचित्य की उनलों की तरह कि मनली पड़ेंगे के पड़ा चाहर होस्त्तोंS तो हम ने और गच्वड़ के होगा कि अब अब जी इस के मुतर्अ बिदू अब्रोट में ऑस्क्राइब का आओ तो क्या होते है यह सिलके अंदर अरगिनेली होती है जिसको हम प्लाासिट कहते हैं और इस प्लासिट के अंदर डिपरेंट पिगमेंटस coffin होते है तो इस पिगमेंट की वचछे से यह डिपरेंट कलर हम süह को दिखा आई तो आज के लिक्चर में हम इसी आर्गेली के बारे में पढ़ने जा रहे इसकी कुछ इंट्रोडक्शन। और इसकी डिफेरंड जो टाइप्स होते हैं इसके बारे में आप ये बाट करेंगे तो सबसे पहले हम कहते हैं कि उसको हम कुछ इस्ता डिफाइं कर सकते हैं कि प्लासिड और मीम्परेन बाउन्द और गिनेलीज अकर्स इन दजी प्लांड्स इंड पडोक्षिंटेिक प्रोस्ट्स और गिंड रोगी होते है क्य उसल्के अंदर प्रिजैन रहा है यह इतने जी प्लांड्स truck और यह बन्स के जितने भी प्लांफ़ एक यह पौतल सिंथ तो इस व्योक है जो आई आउनुजंग हो द्यार अई में को जी में आई अच्छा जी अंपटर्व किया तो सबसी पहले इस ने आउनgement ons्ट घेकल अए अख़जिस झाँ बिले इसने प्लासिट को सबसे बिले इसने डिसकावर किया था अब हम आते हैं इसके कुछ टाइप्स की तरब तो बैसिकली ये इसके हमारे साथ होते है त्री टाइपस हमारे साथ होते है सबसे बिले को हम क्या कहते है सबसे बिले को हम कहते है क्लोरोप्लास्ट सिकर्ड नमबर पर हमारे साथ आता है क्रोमोप्लास्ट तर्ड नमबर पर हमारे साथ आता है लिवकृप्लास्ट आइ नाइ तो fel 18 आहिस्ता हम में उसको एकस्प्रेन करनी जा रहे है सबसे पहले आमा नीसी साथ आते क्लोरोप्लास्ट तो क्लोरोप्लास्ट का मतलब यह पिक्लोरो को मतलब uh गया थैसल जो होगिया तो बैसली किसकी तरफ इशारे क्लोरोफिल की तरफ प्रिविएस क्लासिस के अंदर शायद आपने पड़ा होगा कि क्लोरोपेल जो है प्रॉट सेंथिस को परपॉर्म करने में बहुत से हिल्प करती है और यह ग्रीन पिग्मेंट और मुझे मिल उती है अच्छा जी और प्लास्ट का मतलब यहां पर क्या हो गया प्लास्ट यह प्रपिश आ रहे तो इसका मतलब क्या हो गए कि यह प्लास्ट हमारे साथ क्या होते है यह ग्रीन होते है अच्छा जी दिस दटाइब प्लास्ट विच कंटें ग्रीन पिग्मेंट इसके अंदर क्या होते है यह इसके इंदर ग्रीन पिग्मेंट होते हैं अब हम कहते हैं कि तूजवाय कने उसके ग्रीन कलर होगी एक चीज को जाए यह ग्रीन कलर करती है तो इसकों किलोरॉप्लास के विड्लीन पिग्मेंट्स घंच के तो इसाँ मुझूद होता है तो हम आपते है तो माइटो कांड्रिया की तरह इस की भी जो है Durable मिम्प्रेन उती है जैसे कि प्रिविस लेक्च हें लेक्चर के अंदर हमने Pirate yogurt को पढ़ता तो इसको भी हमने पढ़ तकी इसके अंदर दो मिम्ब्रेन सोते है double membrane होते है एक outer membrane होती है और हमारे साथ था इंडर earned throughल्गल 2022 है हमारे हैं हमारे साथ होता है है डूल मेंप्रेनせて होता है लेकिन वहाँ एक कड्नीशन कुछ और था यह वहाँ पर बाहर वाले जो हमारे साथ मियंगा final तो वहां पे मावला कुछ और ता और यहां पे दोनों के दोनों जो निम्परेंज होती है इनर और आटर दोनों जाए यह स्मूध होते हैं अब आम आदेज की कुछ डाइग्राम की तरफ तो वहां से आपको आईडिया क्लियर हो जाएगा अच्छी यहां पे आप देख रही है यह इसकी कलोरोप्लास्ट की डाइग्राम आप देख रही है यह तो यह वाला जो स्ट्रक्चर आप देख रही है यह जो बेरोनी जो बाउंडरी आपको नज़र आ रही है तो इसको हम आउटर मेंब्रेंड कहते हैं और यह जो अंदरोनी वाला ब तो इसके अंधर जो है जो इंदर मेंड़ेन हैं कोर कियुit है हमारे साथ एक चंबर होता है हमारे साथ एक तालापसा ह哇 हुऩा होता है तो इस सार एक फारे अंदर इसको हम किए इसको हम च्रोमा किहते है और structure यह basically क्या ही हमारे साथ तीसरी एक membrane है जो सेख के पाम में होती है एक तेली के पाम में होती है तो इसको हम क्या कहते है इस single एक सेख को हम कहते है इसको हम हम इसको कहते हैं अच्छा जी अब हम आते हैं कि इसकी और पुरस तैला कोड जो है आपस में stale stock हुए होते हैं जिस तरह के सिख्के उते हैं च्राइमें क्यों पड़े हुए होते हैं उनक्रेंद साथ यह स्टाक बना लेते हैं और इस सारी सारे स्टाक को हम क्या कहते हैं इसको हम गरेनम कहते हैं क्या कहते हैं हम इसको गरेनम हम इसको कहते हैं जी आर ए इन यू एम इसको हम गरेनम का नाम देते हैं अच्छा हम आती हैं इसकी कुछ एक्स्प्लिनेशन की तरफ अच्छा जी तो यहाँ पे इसकी स्ट्रक्चर के गर हम बा करें the outer membrane is smooth इसका जो आउटर वाले जो क्या होता है यह जो membrane होता है यह स्मूथ होता है और इसके बाद आते हैं यह लिए नहीं लिएच्षा काल ऐक सिक्क्यी त्रेक शडरुप टीसके एक टेली की तरह एक शडरोतेसी तिप्र सतरव अन्यों अनिक्स्ट आतrain के नम् की तरफ आफ स्ट एक माप Teillakészय नेम ऑच्छन प्रश्य जो गडgos जो घएन अतालख वार फैक में इस तरह है एक ताइलकोड हो गई एक ताइलकोड हो गई एक ताइलकोड हो गई इस तरह बहुत से ताइलकोड एक दूसरे की उबस स्टाक हो जाते हैं और इस सार एक जो स्ट्रक्चर बना ले थी इसको हम क्या कहते हैं इसको हम ग्रेनम हम इसको कहते हैं अच्छा जी हम आवाते हैं इस प्लास्ट की तो इसके अंदर फ्लोट हो रहे होते हैं और इस सारे के प्लूट के तलाब जो होता है इसको हम स्ट्रोमा के अंदर क्या होता है तो इस ट्रोमा के अंदर डार्क रियक्शन होता है डार्क रियक्शन को हम आने वले चैप्टर के अंदर हम इसको डिटेल से लेंगे अच्च जी अब हम आते हैं function की क्लोरणो क्लोरप्लास की क्या function होती है तो इस प्लोरणो helfen की मौझूद की वगया से यह फॉरूसेंटेस्स के लिए एक साइड प्रोइड करते हैं अच्छा जी यह तो इसकी हो गई एक फंक्शन दूसरी का फंक्शन क्या होता है दे कंटेन क्लोरोपिल इसके अंदर क्लोरोपिल होता है एक ग्रीन पिगमेंट होती है जो पूर सिंथेसिस के लिए बहुत जूरी होता है और इस तरह इससे जो प्रेशन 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 प्रे क्रोम को मतलब हो गया कलर एंड़ प्लास्ट का मतलब लग्या प्लास्ट इड्ल कि तक और यूझे तक इंदर का निट में मौत इड करेंग दिद फिफिटेट का यह से तो धिटiden पिटल एंड फ्रूट इसके अंदर मुटलिब के समके पिग्मेंट मौजूद होते हैं पार एक्जामपल यलो गई येलो पिगमेंट इसके अंदर मौझूद होते हैं और इसी तरह जो है इसके अंदर रेड पिगमेंट मौझूद होते हैं इसी तरह इसके अंदर ब्ल्यू पिगमेंट मौझूद है इस तरह पिंक मुतलब किसम के जो कलर होती है तो ये वहाँ पे मौझूद होती है कहा पे मुझूद होती है और फ्रूट्स में यह मुझूद होती है इसका काम क्या होते है अब यह आपको बदाता हूँ कि इसका काम क्या होता है इसका काम यह होता है कि पुलिनेशन में हैल करते है पर दाव फुलिनेशन हम किसे कहते हैं फ्लावर की तो अपे मुंद् Ortis को कहते हैं मैं यह पिड़ा कर रहा हूं यह है पर कि ये पर प्राइब है यह मेल प्लांट हो गई पर गारा एंदे और यह मेल प्रॉट नहीं कि चीज़ हो गई और यह कैँज ता कर दो यहांों हुआ यह को हम्ली प्लावर के उ hij हती आ, यहां पर शुक्तिंट करक्त। क्या होते है यह से पॉलन ग्रेंज मुन्तकिल हो जाती है यह स्टिग्मा के तरफ तो इस सारे प्रास को हम पॉलिनेशन कहते है इसके लिए एक एजन्ट की जरूरत होते है जो क्या करें जो क्या करें इस पॉर्स को प्लांट के इस हिस्से से जो पीमेल की स्टिग्मा तक ले जाने के लिए जो चीज़ दरकार होती है इसको हम पूलिनेशन एजेंट्स कहते हैं यह ड्यूटी कौन परफॉर्म करता है यह बहुते हैं इंसिक्ट्स होते हैं मक्की वगेर होगे जितने भी इंसिक्ट्स होते हैं तो यह परवाम करते हैं इसके जब भी प्लावर के ओपर जो है यह बैट जाते हैं तो यहां से जो पॉलिन ग्रेंज होते हैं इसके टांगों के साथ भी चिपक जाते हैं जो भी एक और प्लावर के ओपर यह बैट जाते हैं तो वहां से जो है यह गिर जाते हैं और स्टिग्मा तक मुंतकिल हो जाते हैं तो जब क्या होते हैं यह पिग्मेंट इसके अंदर की डिया पीटल्स के अंदर मुझुद थे और ये क्रॉम प्लास्ट के अंदर हैं मुझूत होती ये पिग्मेंट्स थो ईए अट्रिक्षन में बहुत ज्यादा काम करते हैं नेक्स्ट तरण मर हमारे आड़ इन चांदे पीप Harold लीगूपलास्ट होते हैं लू को एकलरलेस होते हैं ह क्वेल यह कलरलेस होते हैं, इसके अंदर कोई कलर बावे नहीं होते हैं, अच्छा जी अब धेर कलरलेस स्टोर्ज्ट ब्रुटीन एलिपेट्स इसक 35 काम क्या होता है। इसका बबसक private यह काम होता है, तो इसे पार्ट में होता है जो बेरंग होते हैं तो यह तो था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने प्लास के टाइप के बारे में डिटेल से पड़ा तो आज का हमारा लेक्चर अगर आप कोई लेक्चर अच्छी लगए हो तो इस वीडियो के लाइक करें हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बिल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि हर हमारी नई आने विडियो आप तक बरवक पहुंचती रहे और इसके ज्सक्राइब आपको कि उडियों को देने कि और आपको सक्काई कृपकी यह नोट्स वग्य खीरा चाहिए उती है तो आप पैर में ден घृुक के दरिया अप हम से राप सकते सो तरब तक कि य极ए उतना यदे निक्स लेक्चिर के अ अंदर तर तर तक कि यह जोथए झाल झाल झाल